नमस्कार, TNP News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ जावेद अली। खबरों की शुरुआत करेंगे। तीन देशों की यात्रा के अंतिम चरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऑस्ट्रेलिया के सिडनी पहुंचे। यहां पहुंचने पर भारतीयों ने उनका जोरदार तरीके से स्वागत किया। इतना ही नहीं बल्कि भारतीय लोगों ने भारत माता की जय के नारे भी लगाए। उधर गृह मंत्री अमित शाह ने नए जनगणना भवन का उद्घाटन किया। भारत के महापंजीय यानी आरजीआई के नए कार्यालय जनगणना भवन का उद्घाटन करते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि जनगणना का डाटा जुटाने से लेकर इसके इस्तेमाल तक के तरीके में बड़ा बदलाव किया जा रहा है और इसका रास्ता साफ करने के लिए संसद के मानसून सत्र में विधेयक लाया जाएगा। उधर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने संसद और विधानसभाओं में राजनीतिक रणनीति के तौर पर व्यवधान को हथियार बनाने की बढ़ती प्रवृत्ति पर चिंता जताई। केरल विधानसभा भवन नियम सभा के रजत जयंती समारोह का उद्घाटन करते हुए धनखड़ ने कहा कि लोग सवाल कर रहे हैं कि संसद और विधायिका क्यों बहस और चर्चा नहीं कर रही हैं और हम व्यवधान के लिए क्यों करोड़ों रुपए खर्च कर रहे हैं। उधर छत्तीसगढ़ शराब घोटाले में ईडी ने 122 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की है। ये संपत्तियां आईएएस अधिकारी अनिल टुटेजा, अनवर ढेबर, अरुणपति त्रिपाठी, अरविंद सिंह और विकास अग्रवाल की हैं। जब्त संपत्तियों में अनवर ढेबर का रायपुर स्थित होटल वेनिंगटन कोर्ट भी शामिल है। इसके पहले ईडी अट्ठावन करोड़ रुपए की चल संपत्ति जब्त कर चुकी है, जिनमें नगद, फिक्स्ड डिपॉजिट, शेयर और ज्वेलरी शामिल है। उधर मणिपुर में करीब 20 दिन की शांति के बाद एक बार फिर से सोमवार को हिंसक घटनाएं हुई, जिसके बाद अब राज्य में तनावपूर्ण स्थिति बनी हुई है। बता दें कि राज्य में आरक्षण की मांग को लेकर 3 मई को जातीय हिंसा हुई थी। इस हिंसा में करीब 70 लोगों की मौत हो गई थी और दंगाइयों ने बड़ी संख्या में घरों में भी आग लगा दी थी। उधर कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में बारिश का कहर लगातार जारी है। आपको बता दें कि बेंगलुरु में हुई मूसलाधार बारिश के चलते एक और मौत हो गई। बताया जा रहा है कि मृतक युवक के पैर फिसलने से वो नाले में गिर गया, जिसके चलते उसकी मौत हो गई। उधर पशुओं में संक्रमण के जरिए फैलने वाली जानलेवा बीमारी लंपी वायरस एक बार फिर से पैर पसार रही है। महाराष्ट्र, बंगाल, सिक्किम, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में इसके लक्षण दिखने लगे हैं। सप्ताह भर के भीतर 3000 से ज्यादा शिकायतें केंद्र सरकार को मिल चुकी हैं। वहीं केंद्र सरकार ने त्वरित कार्रवाई के निर्देश भी दिए हैं ताकि जल्द से जल्द इस बीमारी पर नियंत्रण पाया जा सके। उधर Delhi की तिहाड़ जेल में एक बार फिर सुर्खियों में है। यहाँ पर एक कैदी ने आत्महत्या कर ली। जेल के अंदर कैदी ने फंदा लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। जानकारी के अनुसार तिहाड़ की जेल नंबर 8 में बंद जावेद ने फांसी लगाकर आत्महत्या की है। कैदी पर अंबेडकर नगर थाने में लूट की एफआईआर दर्ज थी। फंदा लगाने वाला जावेद दक्षिणपुरी का रहने वाला था। फिलहाल पूरे मामले की तफ्तीश की जा रही है। उधर यूपी के हमीरपुर थाना सुमेरपुर इलाके के भौरा गांव में घर के बाहर खेल रही मासूम बच्ची पर सांड ने हमला कर दिया।
परिवार वालों के चिल्लाने पर ग्रामीणों ने सांड को भगाया। परिवार वाले आनन फानन में बच्ची को अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां जिला बांदा के अस्पताल में इलाज के दौरान बच्ची की मौत हो गई। उधर मध्य प्रदेश के शाजापुर के बेरछा में एक पुलिसकर्मी ने प्रेम प्रसंग के चलते गोलियां चला दी, जिसमें लड़की के प्रेमी की मौत हो गई और लड़की गंभीर रूप से घायल हो गई। बता दें कि घटना को अंजाम देने के बाद प्रेमी पुलिसकर्मी ने ट्रेन के नीचे आकर अपनी जान दे दी। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की जांच में जुटी हुई है। चलिए फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए TNP News.